नए संसद भवन के उद्घाटन कार्यक्रम में शामिल होने से नाराज जदयू राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश को पार्टी से निलंबित करने की तैयारी कर रही है। पार्टी ने हरिवंश पर पद के लिए जमीर बेचने का आरोप लगाया। गौरतलब है कि हरिवंश न सिर्फ रविवार को उद्घाटन समारोह में शामिल हुए थे, बल्कि नए संसद भवन में राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का संदेश भी पढ़ा था। जदयू सूत्रों ने बताया कि पार्टी नेतृत्व ने हरिवंश के पास उद्घाटन समारोह से दूर रहने का संदेश भिजवाया था। संदेश के बावजूद उद्घाटन समारोह में शिरकत करने से पार्टी नेतृत्व उनसे बेहद नाराज है। हरिवंश ने समारोह में शामिल होकर नेतृत्व के निर्देशों की अवहेलना की। बीते साल जब जदयू ने भाजपा से नाता तोड़ा था, तब पार्टी नेतृत्व को उम्मीद थी कि हरिवंश खुद ही उपसभापति पद से इस्तीफा दे देंगे। हालांकि ऐसा नहीं हुआ। यूपीए 1 सरकार के कार्यकाल के दौरान लोकसभा में ऐसी ही स्थिति बनी थी, जब तत्कालीन स्पीकर सोमनाथ चटर्जी ने माकपा नेतृत्व के निर्देश के बावजूद पद से इस्तीफा नहीं दिया था। इससे नाराज माकपा ने चटर्जी को पार्टी से निलंबित कर दिया था। जदयू के प्रवक्ता नीरज कुमार ने कहा कि हरिवंश ने पद के लिए अपनी लेखनी और जमीर को बेच दिया। पार्टी नेतृत्व तय समय पर फैसला करेगा कि उनके खिलाफ क्या कार्रवाई की जाए। मीडिया को फोटो दिखाते हुए नीरज कुमार ने हरिवंश से पूछा, राज्यसभा अध्यक्ष को आमंत्रित नहीं किया गया था, लेकिन आप कुर्सी पर बैठे हैं, क्या आपने कुर्सी के लिए अपनी जमीर बेच दी है? आने वाली पीढ़ी आपको माफ नहीं करेगी। ऐसे समय में आपकी उपस्थिति दुर्भाग्यपूर्ण थी। यह हमारे लिए गहरी चिंता का विषय है। पार्टी ने आपको बड़ी उम्मीद से संसद के उच्च सदन में भेजा था, लेकिन आपने कुर्सी के लिए समझौता कर लिया। नीरज कुमार के रुख पर प्रतिक्रिया देते हुए बीजेपी नेता और केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने कहा कि यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हरिवंश जैसे नेता पर सवाल उठा रहे हैं। नीतीश कुमार ने प्रधानमंत्री का पद हासिल करने की उम्मीद में सब कुछ खो दिया है। गिरिराज सिंह ने कहा कि नए संसद भवन के उद्घाटन में शामिल होने के लिए हरिवंश जी की आलोचना करने के लिए हमें JDU की निंदा करनी चाहिए। उन्होंने राज्यसभा के उपसभापति के लिए अपशब्दों का इस्तेमाल किया। हरिवंश का जीवन ईमानदारी पर आधारित है। वो एक विश्वसनीय व्यक्ति रहे हैं। JDU सांसद एवं राज्यसभा के उपसभापति harivansh narayan singh के नए संसद भवन के उद्घाटन समारोह में जाने को लेकर बिहार के सियासत में खलबली मच गई। बीजेपी ने हरिवंश को लेकर JDU पर निशाना साधा। बीजेपी के प्रवक्ता प्रेम रंजन पटेल ने कहा कि JDU सांसद harivansh narayan singh राज्यसभा के उपसभापति हैं। वो नए संसद भवन के उद्घाटन समारोह में भाग लिए, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का संदेश पढ़े, पीएम के स्वागत में खड़े थे। ये JDU की दोहरी नीति है। वहीं इस पर JDU के प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा ने कहा कि harivansh narayan singh की क्या गतिविधि है ये सबको पता है, सब लोग जानते हैं। harivansh narayan singh को नोटिस लेने की जरूरत नहीं है। वहीं राष्ट्रपति से नए संसद भवन का उद्घाटन नहीं कराए जाने पर JDU की ओर से पटना में धरना प्रदर्शन और उपवास का कार्यक्रम रखा गया था। इस दौरान JDU के कई दिग्गज मौजूद रहे। JDU ने उद्घाटन समारोह का बहिष्कार किया। वहीं राज्यसभा के उपसभापति harivansh narayan singh को लेकर बीजेपी JDU को घेर रही है और JDU पर दोहरी नीति का आरोप लगा रही है। Video desk, Amar Ujala.com।
मन से उजाला कर चले, मन से उजाला कर चले, एक Amar Ujala कर चले। Amar Ujala कर चले।